नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्टडी 91 के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर मैं अमित आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्त आज की क्लास में हम सभी देखने वाले हैं शैशवावस्था पर बात करेंगे, जो आप सभी के पेपर के लिहाज से बेहद इंपॉर्टेंट पार्ट होने वाला है। ध्यान देंगे दोस्त, शैशवावस्था जिसे हम जानते हैं इन्फेंसी के नाम से जाना जाता है। आप जानते हैं सामान्यता बात किया जाए तो शैशवावस्था को जीरो से पाँच से छः वर्ष तक माना जाता है, लेकिन अगर आपसे सही सही पेपर में जो पूछा जाए तो आप कहेंगे शैशव काल के बारे में अगर पूछा जाता है दोस्त तो जीरो से दो वर्ष ही होता है। और अलग अलग मनोवैज्ञानिक ने अपने अपने राय दिए हैं, उस पर हम सभी चर्चा करेंगे। लेकिन जो कैटेगरी वाली चीज़ें बांटी गई हैं, कैटेगरी वाइज चीज़ें बांटी गई हैं, उसमें शैशवावस्था की बात करें तो आप जानते हैं शैशवावस्था जीरो से छः वर्ष, बाल्यावस्था छः से बारह वर्ष और किशोरावस्था को बारह से अट्ठारह वर्ष रखा गया है। इसमें हम सभी शैशवावस्था की कुछ विशेषताएं हैं उस पर चर्चा करेंगे, डिफिनीशन पर चर्चा करेंगे। तो बहुत ही महत्वपूर्ण सेशन होने वाला है। सभी बच्चे एक बार सेशन को शेयर कर देंगे और बहुत अच्छे से चीज़ों को ध्यानपूर्वक समझने की कोशिश करेंगे दोस्त। तो शैशवावस्था की बात किया जाए, ध्यान देंगे शैशवावस्था की बात हम सभी करने वाले हैं। साथ ही साथ एक इन्फॉर्मेशन है, वह इन्फॉर्मेशन है हिंदी इंडिविजुअल क्लास के बारे में। कंप्लीट कोर्स आप सभी परचेज कर सकते हैं, एक साल के वैधता के साथ आपको प्रोवाइड होगा। साथ ही साथ 130 प्लस घंटे की क्लास होगी। दो नंबर आप सभी के सामने दिया गया है, अगर कुछ दिक्कत हो तो आप सभी इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। ध्यान देंगे दोस्त, हम सभी शैशवावस्था पर बात करने वाले हैं। शैशवावस्था की बात करें तो ध्यान दें, शैशवावस्था को हम आंग्ल भाषा में बात किया जाए, अगर अंग्रेजी भाषा में हम बोलें तो अंग्रेजी भाषा में हम शैशवावस्था की बात करते हैं तो उसे बोला जाता है भैया इन्फेंसी के नाम से जाना जाता है। और इन्फेंसी किस शब्द का बना है तो आप कहेंगे लैटिन भाषा की इनफैक्ट शब्द से, एक इनफैक्ट शब्द से बना हुआ है। और ध्यान देंगे इनफैक्ट दो शब्दों में टूटा है, इन प्लस फेरी के। इनका मतलब होता नहीं, और बात किया जाए फेरी का मतलब होता है बोलना, मतलब जब तक बात किया जाए शाब्दिक अर्थ में हम कह सकते हैं बोलने में अयोग्य, तभी तक क्या होता है शैशवावस्था होता है। शब्दों के सार्थक अर्थ, ध्यान दें बहुत ही महत्वपूर्ण है। शब्द लिखा हुआ है, शब्दों के सार्थक अर्थ, सार्थक प्रयोग प्रारंभ करने की अवस्था क्या कहलाती है, शैशवावस्था कहलाती है। मतलब जब बच्चा शब्दों के सार्थक अर्थ का प्रयोग, मतलब शब्दों के जो सार्थक प्रयोग है उसका प्रारंभ करने की जो अवस्था है वह कहलाएगी शैशवावस्था कहलाती है। इसीलिए शैशवावस्था को जो सामान्यता माना जाए वह छह वर्ष तक तो होता ही होता है, लेकिन जब पेपर के लिहाज से पूछा जाए ऑप्शन में चीजें रहें तो आप जीरो से दो वर्ष ही करेंगे। और क्योंकि बात किया जाए शैशवावस्था का मतलब होता है जब तक बच्चा नहीं बोल पाता है तभी तक क्या कहलाता है, वह शैशवावस्था कहलाती है। तो इसे आप ध्यानपूर्वक ध्यानपूर्वक ध्यान देंगे, क्योंकि शैशवावस्था अंग्रेजी भाषा, आंग्ल भाषा में इन्फेंसी, इन्फेंसी इनफैक्ट सबसे बना है जो दो भाषा से टूटा हुआ है, इन प्लस फेरी। इसकी बात करें इन मतलब होता नहीं, फेरी मतलब बोलना, मतलब बोलने में अयोग्य अर्थात शैशवावस्था कहलाता है।
ध्यान देंगे दोस्त, कुछ महत्वपूर्ण चीजें हैं। जैसे बात की जाए शैशवावस्था की बात करें जो इन्फेंसी है जीरो से छह वर्ष तक सामान्यता बोली जाती है और इसमें कुछ महत्वपूर्ण चीजें हैं। जैसे बात की जाए शैशवावस्था मानव जीवन की क्या है, पहली और आधारभूत अवस्था मानी जाती है। मतलब शैशवावस्था को क्या माना जाता है, वह मानव जीवन का आधारभूत, क्या माना जाता है, आधारभूत अवस्था और मानी जाती है और पहली अवस्था मानी जाती है। इसके साथ साथ बात करें इस अवस्था को जीवन का सबसे महत्वपूर्ण काल माना जाता है। मतलब जीवन का सबसे महत्वपूर्ण काल अगर कोई व्यक्ति पूछे तो आप कहेंगे भैया शैशवावस्था को कहा जाता है। साथ ही साथ यह भी है सामान्यतः जन्म से पांच वर्ष, बात किया जाए जन्म से पांच वर्ष की अवस्था को हम क्या कहते हैं, वह बात किया जाए शैशवावस्था के नाम से जानते हैं। आगे बात करें करें इस अवस्था में ही बालकों के भावी जीवन का क्या होता है, निर्माण होता है। इसीलिए कुछ महत्वपूर्ण चीजें हैं, शैशवावस्था इसीलिए बोली जाती है क्योंकि भावी जीवन का निर्माण भी इसमें होता है। साथ ही साथ बात करें जो जीवन का सबसे महत्वपूर्ण काल भी है, साथ ही साथ पहली और आधारभूत अवस्था है शैशवावस्था। ध्यान देंगे दोस्त, आगे बात करें तो कह रहा है नोट में ध्यान दें, बहुत महत्वपूर्ण चीजें हैं। अरे शैशवावस्था जो शब्द है वह अंग्रेजी भाषा के किस शब्द से बना है, इन्फेंसी शब्द का हिंदी क्या है, रूपांतरण है। मतलब अंग्रेजी में बोला जाए तो हम बोलेंगे इन्फेंसी ही बोलते हैं, लेकिन हिंदी में बोला जाए तो हम कहते हैं भैया शैशवावस्था है। जो लैटिन जो लैटिन भाषा के दो शब्दों इन प्लस क्या फेरी से क्या बना हुआ है। और बात किया जाए जिसका अर्थ है ना बोल पाना, क्या है, ना बोल पाना। अर्थात बात करें इसीलिए ज्यादातर मनोवैज्ञानिकों ने शैशवावस्था को सिर्फ दो वर्ष तक क्या माना हुआ है। मतलब जब तक जब तक बच्चा नहीं बोल पाता है तभी तक बोला जाता है शैशवावस्था। इसीलिए कुछ मनोवैज्ञानिक जो है जीरो से दो वर्ष ही मानते हैं, लेकिन सामान्यतः बात किया जाए वह जीरो से छह वर्ष ही होता है। आगे चर्चा करेंगे, ध्यान दोस्त करें परिभाषाओं पर चर्चा कर लेते हैं, डिफिनीशन पर चर्चा करते हैं। परिभाषाओं की बात करें तो इसमें डिफिनीशन बहुत महत्वपूर्ण है जो आप सभी के पेपर में पूछी जाती हैं। डिफिनीशन पर चर्चा करेंगे, कह रहा है कि इंपॉर्टेंट डिफिनीशन है। कह रहा है दोस्त वैलेंटाइन के अनुसार पूछ कह रहा है, वैलेंटाइन महोदय कहते हैं कि शैशवावस्था सीखने का अनोखा काल है। शैशवावस्था किस बोलते हैं, सीखने का अनोखा काल के रूप में मानते हैं। स्ट्रेक की डिफिनीशन है जो इंपॉर्टेंट है वैलेंटाइन की डिफिनीशन। स्ट्रेक की बात करें शुरुआती दो वर्षों दो वर्षों बालक के अपने भावी जीवन की क्या होती है, आधारशिला रखता है। और साथ ही साथ बात करें हॉलॉक ने डिफिनीशन दिया है जो वेरी इंपॉर्टेंट डिफिनीशन है। हॉलॉक महोदय की बहुत महत्वपूर्ण डिफिनीशन है। हॉलॉक महोदय मानती हैं जो शैशवावस्था होता है वह जीरो से दो सप्ताह अर्थात आप कह सकते हैं चौदह दिन तक मानती हैं। मतलब शैशवावस्था कोई बच्चा का जन्म हुआ उससे चौदह दिन तक, या बात किया जाए वह इसे हम मान सकते हैं दो सप्ताह तक ही उनके हिसाब से शैशवावस्था चलती है। आगे बात करें गेसल ने क्या कहा है, कहा कि भैया बालक जन्म के प्रथम छह वर्षों में बारह वर्षों का क्या कर लेता है, वर्षों का दो गुना सीख लेता है। मतलब जो आप बात किया जाए, जो बात किया जन्म के छह वर्ष जो है, प्रथम छह वर्ष हैं, वह बारह वर्षों का दो गुना सीख लेता है। ठीक, अगले आगे इसकी बात करें, जो बारह वर्षों में जो सीखता है उसका छह वर्षों में ही सीख लेता है। अगर गुड एनफ की बात करें, अगर संपूर्ण जीवन के मानसिक विकास का आधार सिर्फ शैशवावस्था के तीन वर्षों में हो जाता है। मतलब संपूर्ण जीवन का जो मानसिक विकास है, बच्चे का मेंटल डेवलपमेंट है, क्या है बच्चे का जो बात किया जाए मेंटल डेवलपमेंट है, उस बात करें डेवलपमेंट है उसका आधार की बात करें, सिर्फ शैशवावस्था की बात करें, सिर्फ शैशवावस्था के जो तीन वर्ष हैं शुरुआती, उसमें बात किया जाए लगभग लगभग चीजें हो जाती हैं, लगभग लगभग विकास हो जाता है। बात किया जाए न्यूमैन की डिफिनीशन इंपॉर्टेंट है। न्यूमैन कहते हैं कि शुरुआती पांच वर्ष की अवस्था, ध्यान दें, शुरुआती पांच वर्ष की अवस्था मन एवं मस्तिष्क दोनों के लिए क्या है, अत्यंत, मन और मस्तिष्क दोनों के लिए अत्यंत क्या है, ग्रहणशील है। यह भी इंपॉर्टेंट डिफिनीशन है। वाटसन की डिफिनीशन इंपॉर्टेंट है, इसे आप ध्यान में रखेंगे। वाटसन महोदय कहते हैं शैशवावस्था में सीखने की गति एवं सीमा किसी अन्य अवस्था से क्या होती है, ज्यादा होती है। मतलब शैशवावस्था के बारे में वाटसन महोदय कहते हैं जो बच्चा है, जो लर्निंग की जो स्पीड है, सीखने की गति है, वह एवं सीमा जो बात किया जाए, लिमिट की बात करें, किसी भी अन्य अवस्था, जो कोई अवस्था जैसे बाल्यावस्था या किशोर अवस्था से क्या होती है, ज्यादा होती है। आगे चर्चा करेंगे क्रो एंड क्रो की डिफिनेशन इंपॉर्टेंट है। बात किया जाए, ध्यान देंगे, इन क्रो एंड क्रो क्या कहते हैं, बीसवीं शताब्दी क्या है, बालक की शताब्दी के रूप में क्रो एंड क्रो कहते हैं। फ्रायड की डिफिनेशन इंपॉर्टेंट, इसे भी आप ध्यान देंगे। शैशवावस्था जीवन का क्या है, सबसे महत्वपूर्ण काल माना है। बात करें जीवन का सबसे महत्वपूर्ण किसने कहा है, वह शैशवावस्था को फ्रायड महोदय कहे हैं। और फ्रायड महोदय का एक और डिफिनीशन है, इसे भी ध्यान देंगे। बालक को जो कुछ बनना होता है जन्म के चार से पांच वर्षों में क्या हो जाता है, बन जाता है, ऐसा फ्रायड महोदय कहते हैं। समझ में आ रहा होगा, चीजें गलती नहीं करनी है आपको, सीखते हुए चलना है। इंपॉर्टेंट डिफिनीशन है जो आपके पेपर में बहुत महत्वपूर्ण रोल अदा करता है। दोस्त डिफिनीशन से एक आप चाहे वह शैशवावस्था बात करें या बाल्यावस्था या किशोर अवस्था, एक या दो डिफिनीशन आपके पेपर में अवश्य आने वाली हैं, इसलिए आपको डिफिनीशन को ध्यानपूर्वक पढ़ लेना है। आगे चर्चा करें दोस्त, बात किया जाए एडलर की डिफिनीशन है। एडलर कहते हैं जन्म के कुछ समय बाद, जन्म के कुछ समय बाद ही यह निश्चित हो जाता है कि बालक का भावी जीवन में स्थान कहाँ है। मतलब शुरू मतलब कुछ ही समय बाद पता चल जाता है, निश्चित हो जाता है कि बालक का जो भावी जीवन है वह जीवन में कहाँ स्थान रखता है। अरे शैशवावस्था द्वारा सीखने का पूरा क्रम निश्चित होता है। यह भी डिफिनीशन किसकी है, एल्डर की डिफिनीशन है। रॉस की डिफिनीशन वेरी इंपॉर्टेंट है, इसे आपको ध्यान में रखना है। रॉस महोदय कहते हैं शिशु क्या है, कल्पना का नायक होता है। कौन कहते हैं? रॉस महोदय कहते हैं शिशु कल्पना का नायक है, जिसका भली भांति निर्देशन क्या होता है, जरूरी है। भली भांति निर्देशन क्या है, जरूरी है। थॉर्नडाइक बात कहते हैं कि तीन से पांच वर्ष का बच्चा अर्ध सपनों में खोया होता है। आप बात करें वेरी इंपॉर्टेंट, तीन से पांच वर्षों का बच्चा वह बालक जो बात करें वह अर्ध सपनों में खोया होता है। रूसो की डिफिनीशन इंपॉर्टेंट है, करके बालक के जो हाथ हैं, पैर हैं, नेत्र हैं आदि, ये सभी क्या हैं, शुरुआती शिक्षक होते हैं। बालक के जो नेत्र हैं, आंख हैं, साथ ही साथ बात करें जो पैर हैं, ये शुरुआती क्या हैं, बच्चे के शिक्षक होते हैं। ऐसा कौन मानता है? ऐसा रूसो मानते हैं। थॉर्नडाइक कहते हैं तीन से पाँच वर्ष का बच्चा और सपनों में खोया होता है। रॉस मानते हैं शिशु बच, जो शिशु कल्पना का नायक है, जिसका भली बात निर्देशन जरूरी है। यह डिफिनीशन इंपॉर्टेंट है। बात करेंगे वाटसन की डिफिनीशन, जो भी मैं इंपॉर्टेंट लिखाया हूँ वह पेपर में कहीं ना कहीं कभी ना कभी पेपर में आया हुआ है, तो अच्छे से समझना है, सीखना है, समझते हुए आगे बढ़ना है। दोस्त आगे हम बात करें, अब हम बात करेंगे शैशवावस्था के अन्य नाम की बात करें। वेरी इंपॉर्टेंट है, शैशवावस्था के अन्य नाम पर हम चर्चा करेंगे। हम शैशवावस्था को अलग-अलग नामों से जानते हैं। जैसे आपने देखा शैशवावस्था जीरो से दो वर्ष जो बहुत सारे मनोवैज्ञानिक मानते हैं। क्यों बोलते मानते हैं? क्योंकि जब तक बच्चा नहीं बोल पाता तभी तक हम शैशवावस्था के रूप में रखते हैं। इसीलिए शैशवावस्था को जीरो से दो वर्ष समानता जो कुछ मनोवैज्ञानिकों के द्वारा मानी जाती है। जैसे हॉलॉक महोदय हैं, महोदया हैं, उनके द्वारा जीरो से चौदह दिन ही माना जाता है। तो इसको आपको ध्यान में रखना है कि किस प्रकार से पेपर में एग्जामिनर क्वेश्चन पूछने का प्रयास कर रहा है। साथ ही साथ कुछ अन्य जो उनके नाम है शैशवावस्था के, उसकी बात कर लेते हैं। सीखने का अनोखा काल क्यों बोला गया? क्योंकि सीखता है बच्चा। क्यों सीखने का अनोखा काल? क्योंकि वैलेंटाइन महोदय कहते हैं बच्चा इसमें सबसे अच्छा तरीके से सीखता है, इसलिए सीखने का अनोखा काल के रूप में जानते हैं। जीवन का आधारशिला यह भी महत्वपूर्ण है। खिलौने की उम्र, कहीं ना कहीं जब बच्चा बात करे, अगर आपसे पूछा जाए दोस्त खिलौने की उम्र पूछा जाए तो सिर्फ अगर जीरो से छः वर्ष होता है तो अगर ऑप्शन में रहे तो आप शैशवावस्था करेंगे। अगर ऑप्शन में कहीं पूर्व बाल्यावस्था लिखा है तो पूर्व बाल्यावस्था में बात किया जाए वह खिलौने की उम्र बोली जाती है। पूर्व बाल्यावस्था अगर अगर ऑप्शन में है तो आप उसे पूर्व बाल्यावस्था खिलौने की उम्र लिखा है, ऑप्शन में दिया है पूर्व बाल्यावस्था, पूर्व बाल्यावस्था को टिक करना है। अगर बात किया जाए खिलौने की उम्र लिखा है और आपसे सिर्फ शैशवावस्था ऑप्शन में दिया है तो फिर आप शैशवावस्था करेंगे, इसलिए आपको ध्यान में रखना है।
नाजुक अवस्था या खतरनाक अवस्था के रूप में जानते हैं, क्योंकि बात करें क्योंकि बच्चा नाजुक होता और जो खतरनाक इसलिए बोला जाता है क्योंकि वह कोई भी वस्तु पकड़ लेता है, वह डरता नहीं किसी, क्योंकि उसके नुकसान है या फायदे हैं उसे बच्चे को पता नहीं है। नर्सरी उम्र या इसे बोलते हैं नर्सरी उम्र कह सकते हैं, या पूर्व विद्यालय पूर्व विद्यालय उम्र बोला जा सकता है, या इसे हम कह सकते हैं निश्चित जीवन का सबसे महत्वपूर्ण काल, और यही फ्रायड महोदय कहते हैं जीवन का सबसे महत्वपूर्ण काल है शैशवावस्था। पर निर्भरता की उम्र की बात करें, दूसरे पर क्या होता है, बच्चा निर्भर होता है, इसलिए हम बोलते हैं शैशवावस्था को पर निर्भरता की उम्र। भाई बहनों से लड़ने की उम्र, कहीं ना कहीं बात करें जो भाई बहन है उनसे लड़ने की उम्र होती है, क्योंकि बच्चा छोटा होता है, झगड़ा करता रहता है भाई बहनों से, इसलिए इस तरीके से हम बोल सकते हैं। प्री लगने की उम्र की बात करें, क्योंकि बच्चा नाजुक होता है, छोटा होता है, देखने में अच्छा लगता है, तो इसे प्री लगने की उम्र भी बोल सकते हैं, क्योंकि बच्चे को जो चार पाँच साल का बच्चा है कोई भी खिलाने लगता है, कोई भी उसे जो है प्यार दुलार करता है, तो इसलिए प्री लगने की उम्र बोली जाती है। और तार्किक सोच की उम्र, मतलब बच्चे में क्या होती है, तार्किकता की सोच नहीं होती है, तार्किक तरीके से रीजनिंग बेस्ड बात करें वह थिंकिंग नहीं होती है, इसलिए अतार्किक की अवस्था बोली जाती है। मनमौजी उम्र, बस बच्चा एकदम मन मौज रहता है, अपने मौज में गुम रहता है, इसलिए जो मन में आए वही चीजें करता है, इसे मनमौजी उम्र के नाम से शैशवावस्था को बोला जाता है। तो आप समझ गए होंगे शैशवावस्था के अन्य नाम पर हम सभी ने चर्चा किया, और यह चीजें आपके पेपर में चीजें पूछी जाती हैं, इसलिए जो अन्य नाम लिख देगा शैशवावस्था या फिर कोई चीज लिख देगा, पूछ लेगा कि इस किस अवस्था का नाम है, या शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोर अवस्था, कुछ भी लिख देगा और ऑप्शन में इस तरीके से रखता है और क्वेश्चन इस पूछ लेगा, जैसे पर निर्भरता की उम्र किसे हम बोलेंगे तो शैशवावस्था को बोलेंगे। वैसे बोल पूछ लेगा जीवन का सीखने का अनोखा काल किस अवस्था को कहते हैं तो शैशवावस्था को कहते हैं। इस सारी पॉइंट को आपको ध्यान में रखना है। शैशवावस्था की कुछ विशेषताओं पर चर्चा कर लेते हैं जो आपके पेपर में पूछी जाती हैं। विशेषताओं पर चर्चा करें तो कह रहा है दोस्त कि शारीरिक विकास सबसे तेज, अगर आपसे पूछा जाए कि भैया जो फिजिकल डेवलपमेंट है वह सबसे ज़्यादा किस अवस्था में होता है, सबसे स्पीड गति से किस अवस्था में होता है, तो आप कहेंगे शैशवावस्था में होता है। कहेंगे मस्तिष्क का बात किया जाए, मस्तिष्क का 90% क्या हो जाता है, इस अवस्था में बच्चे का विकास हो जाता है। मस्तिष्क की बात करें तो मस्तिष्क का 90% विकास हो जाता है और शरीर सबसे तेज गति से बढ़ता है। मूल प्रवृत्तियात्मक व्यवहार, जो बच्चा व्यवहार करेगा, जो बिहेव करेगा, वह मूल प्रवृत्तियों पर आधारित होकर बिहेव करता है, इसलिए मूल प्रवृत्तियात्मक व्यवहार इसमें पाई जाती है। नार्सिज्म की बात करें, इसमें बच्चा नार्सिज्म स्वप्रेम होता है, मतलब अपने से लगाव रखता है, कोई भी वस्तु दूसरे व्यक्ति को देने की कोशिश नहीं करता है, आप मांगेंगे तो भी नहीं देगा, जो उसके पास रहेगा स्वप्रेम करता है, जिसे हम नार्सिज्म स्वार्थी प्रवृत्ति बोला जाए या स्वप्रेम बोला जाए। आगे बात करें इलेक्ट्रा ग्रंथि या ओडिपस ग्रंथि या समलिंगी ईर्ष्या।
अब बोल सकते हैं भैया इस अवस्था में बात करें जो अपने जेंडर से है, जो उसके जेंडर से उससे क्या करता है, ईर्ष्या करता है, इसलिए बोली जाती है समलिंगीय ईर्ष्या बोली जाती है। क्यों? क्योंकि इस अवस्था में बात किया जाए जो बच्चा जब शैशवावस्था में होता है तो वह जैसे लड़का है तो वह मम्मी से ज़्यादा लगाव रखता है, लड़की है तो पापा से लगाव ज़्यादा रखती है, इसलिए समलिंगी ईर्ष्या पाई जाती है इस अवस्था में। आगे बात किया जाए कर पर निर्भरता, बात करें क्या दूसरों की बात करें, दूसरे के ऊपर निर्भरता की अवस्था बोली जाती है, विशेषताएं होती हैं। अनुकरण की प्रवृत्ति, बच्चा इनमें जो बात करें अनुकरण, अनुकरण पर आधारित होकर जो व्यवहार करता है, इसलिए अनुकरण की प्रवृत्ति बोली जाती है। दोहराने की प्रवृत्ति की बात करें, जो बच्चा सामने है वह क्या करता है, बातों बातों को दोहराता रहता है, वह उसे आप जो भी बोलेंगे उस बात को दोहराएगा। इसलिए हम कह सकते हैं दोस्त, इसलिए हम कह सकते हैं, इसे बोल सकते हैं कि दोहराने की वो प्रवृत्ति पाई जाती है, दोहराने की प्रवृत्ति शैशवावस्था में पाई जाती है। आगे बात करें, कह रहे हैं नैतिकता का अभाव, मतलब इस अवस्था में बच्चे में नैतिकता नहीं पाई जाती है, क्योंकि नैतिकता जब बात किया जाए, जब बच्चा लगभग लगभग आठ से दस साल की एज के बाद जाता है तो जाकर धीरे धीरे जब बच्चा बाल्यावस्था में जाता है धीरे धीरे उसमें नैतिकता आती है। शैशवावस्था में एकदम सा नैतिकता नहीं पाया जाता है। जिज्ञासा की प्रवृत्ति करें तो बच्चा कोई क्यों कैसे जवाब कुछ न कुछ पूछता रहेगा, मम्मी से है, पापा से है, तो इस तरीके से भाई है, बहन है, अपने जो भी जिससे उसके लगता है जिज्ञासा क्यूरियोसिटी होती है बच्चे में, और क्यों कैसे हो रहा है चीज़ें, इस तरीके की चीज़ें पूछता रहता है, इसलिए जिज्ञासा की प्रवृत्ति पाई जाती है इस अवस्था में। क्योंकि बात करें जब बच्चा कुछ भी पूछे तो उसी जिज्ञासा को शांत करना चाहिए, जिज्ञासा की प्रवृत्ति की उम्र बोली जाती है शैशवावस्था की। झूठ बोलना, मतलब इस अवस्था में बच्चा बहुत अच्छे से झूठ बोलता है और झूठ बोलता है, इसलिए बात करें खिलौने में रुचि, बच्चा खिलौने में रुचि लेता है, खिलौने की उम्र के रूप में जाना जाता है। क्षणिक मित्रता की बात करें तो बच्चा थोड़ पल भर में मित्रता, मतलब पल भर में मित्रता होगी, पल भर में कहेगा कि हमसे मत बोलना, कि कट्टी इस तरीके से नहीं होता था पहले, छोटे हम होते थे तो, तो इसीलिए बात की जाए क्षणिक मित्रता होती है, पल भर में कहेगा वह उसका मित्र बन जाएगा और पल भर में कहेगा हम तुमसे नहीं बोलेंगे, आप जाओ अपना रास्ता देखो, हम अपना रास्ता देखते हैं। तो क्या होगा, क्षणिक मित्रता पाई जाती है शैशवावस्था में। आगे रहा सामाजिक असामाजिक दोनों, मतलब कभी-कभी जो वस्तु को दे देता है तो वह सामाजिक हो जाता है, जब अपने वस्तु को नहीं देता तो असामाजिक हो जाता है। इसलिए शैशवावस्था की बात करें तो सामाजिक असामाजिक दोनों तरीके से इस अवस्था को बोला जाता है। दूसरे शिशुओं में रुचि, ध्यान देंगे जब बच्चा छोटा होता है तो दूसरे रुचियों में, शिशुओं में बहुत ज़्यादा रुचि लेता है। आप देखे होंगे पाँच और साल का, तीन चार साल का बच्चा है, अगर पड़ोसी में कोई छोटा सा बच्चा तीन साल का और अपना सिर्फ बात करें दो चार मंथ ज़्यादा बड़ा हो तो उसको उठाने का प्रयास करता है, खिलाने का प्रयास, प्रयास करता है। तो इस तरीके से दूसरे बच्चों, बच्चों में वह रुचि लेता है शिशुओं में, इसलिए हम बोलते हैं शैशवावस्था को दूसरे बच्चों में बात किया जाए वह रुचि लेने की अवस्था बोली जाती है। क्या बोली जाती है? रुचि लेने की अवस्था बोली जाती है। आगे बात किया जाए दोस्त, आगे कह रहा है, ध्यान दें, आगे कह रहा है कि सीखने की तीव्रता, मतलब इसमें बच्चा बहुत तीव्र गति से चीजों को सीखता है। सीखने की तीव्रता की उम्र बोली जाती है, सीखने की तीव्रता की उम्र। दूसरे शिशुओं में रुचि होती है, सामाजिक असामाजिक दोनों होता है, क्षणिक मित्रता होती है, खिलौने में रुचि होती है, झूठ बोलने की आदत होती है, जिज्ञासा की प्रवृत्ति होती है, साथ ही साथ नैतिकता का अभाव होता है। इस तरीके से क्या होती है, बच्चे में विशेषताएं पाई जाती है। दूसरे की जो दोहराने की प्रवृत्ति होती है, अनुकरण की प्रवृत्ति होती है, साथ ही साथ बात करें पर निर्भरता दूसरे बच्चों में जो बात करें अपने पे सेल्फ डिपेंड नहीं होता है, दूसरों पर निर्भर होता है। इलेक्ट्रा ओडिपस ग्रंथ पाई जाती है, मतलब जो माता से पिता से प्रेम पक्ष वाला हो जानती है, फ्रायड ने दिया है इसे इलेक्ट्रा ओडिपस ग्रंथ। नार्सिज्म में जो स्व प्रेम की बात करें, स्व प्रेम जो अपने खुद से प्रेम करता है, मतलब अपनी वस्तु दूसरे व्यक्ति को देने की देता ही नहीं है। बात किया नेक्स्ट देखेंगे तो मूल प्रवृत्ति व्यवहार, इस तरीके से आप समझ सकते हैं। आप सीख गए होंगे दोस्त। आगे कुछ चीजें हैं, अविलोमिता पाई जाती है, मतलब इस अवस्था में क्या होती है, रिवर्सिबिलिटी का गुण नहीं पाया जाता है, मतलब जो आप बताएंगे, जो आप बताएंगे उसको रिवर्स करके चीजें प्रोवाइड नहीं कर पाएगा। जैसे आप सामने बताए तो सीख गया, लेकिन आप पीछे घुमा के पूछने लगे तो नहीं बता पाएगा। अविलोमिता का जो गुण पाया जाता है। आगे बात करें जीववाद, मतलब कहीं ना कहीं जो निर्जीव को क्या मानता है, निर्जीव की बात करें, निर्जीव को बच्चा सजीव दिख जानता है, निर्जीव को, निर्जीव को सजीवता के रूप में देखता है, निर्जीव को सजीव जब मानता है उसे बोला जाए नार्सी जीववाद बोला जाता है। संरक्षण का अभाव, कहीं ना कहीं जो कंजर्वेशन का गुण है वह बच्चे में नहीं होता है, जो संरक्षित करने की चीजें हैं उसको संरक्षित नहीं कर पाता है। वस्तु स्थायित्व की बात करें, वस्तुओं का स्थायित्व की बात करें, कहीं ना कहीं बच्चे के सामने जो वस्तु है वह बच्चे के सामने अगर वस्तु एक बार दिखा दिए तो उसके सामने से, उसके माइंड से वो चीजें हटती नहीं है, वस्तु स्थायित्व का पूर्ण पाया जाता है। लिखने पढ़ने की शुरुआत, कहीं ना कहीं आप बच्चा धीरे धीरे लिखने पढ़ने की शुरुआत की अवस्था इसे हम बोल सकते हैं, इसे क्या कर सकते हैं, बोल सकते हैं, ध्यान देंगे, इसे हम दोस्त बोल सकते हैं लिखने पढ़ने की शुरुआत, या बोल सकते हैं शाब्दिक भाषा का उदय। क्या बोल सकते हैं, धीरे धीरे बच्चा शाब्दिक, शाब्दिक जो भाषा है धीरे धीरे बोलने की शुरुआत करने लगता है, इसलिए शैशवावस्था को बोलते हैं। घर के कामों में क्या है, हाथ बटाने की इच्छा, धीरे धीरे बच्चा पढ़ने लगता है। जब बच्चा तीन चार साल का आप देखे होंगे घर के जो काम है उसमें हाथ बटाने शुरू कर देता है, इसलिए इस विशेषता पाई जाती है। संवेगों का आक्रामक है, जो प्रकटीकरण की बात करें, कहीं ना कहीं बच्चा जो संवेग है उसके, जो संवेग है, जो इमोशन है, वह उसके बहुत आक्रामक तरीके से क्या करता है, प्रकटीकरण करता है, प्रदर्शित करता है। जैसे पल भर में अगर कुछ हुआ, मामला, गुस्सा हुआ, उसको सारी चीज़ें जो मांग रहा है उसको नहीं मिला तो नीचे गिरकर लोटने पोटना शुरू कर देता है और मिट्टी उट्टी लगा करके एकदम मतलब पागल हो जाएगा, रोने लगेगा और एक तरीके से हाथ पैर पीटने लगता है। तो कहीं ना कहीं संवेगों का क्या करता है, आक्रामक तरीके से प्रकटीकरण करता है। यह चीज़ें विशेषताएं पाई जाती हैं। तो आप सीख रहे होंगे, समझ रहे होंगे जो मैं बताने का प्रयास कर रहा हूँ। आगे बात करेंगे दोस्त, अब शारीरिक विकास की बात करें, वेरी इंपॉर्टेंट चीजें हैं, अब आपको ध्यान देते हुए चलना है। अभी तक आप सभी ने शैशवावस्था के बारे में कुछ बेसिक नॉलेज लिया, उसके साथ साथ आप सभी ने विशेषताओं पर, जो शैशवावस्था की डिफिनीशन पर ध्यान दिया आपने, आपने शैशवावस्था के अन्य पर आपको बताया गया, शैशवावस्था की विशेषताओं पर आपने देखा। अब हम शैशवावस्था के बात करेंगे सो शारीरिक विकास, विकास है जो बच्चे का बात करें, शैशवावस्था में बात करें, जो बच्चे में फिजिकल डेवलपमेंट है, क्या है, फिजिकल डेवलपमेंट है, उस पर हम चर्चा कर लेते हैं। फिजिकल डेवलपमेंट की बात करें तो बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है, डाटा को आपको ध्यान में रखना है। आकार या साइज की बात किया जाए, आकार या साइज की बात करें, जन्म के समय हम बात करेंगे, और शिशु, जो शिशु है वह शिशु बालक की बात करेंगे और बालिका की बात करेंगे। जब बच्चा जन्म, बच्चे का जन्म होता है, जब बच्चे का जन्म होता है और बालक है तो उसकी लंबाई कितनी होती है, पच्चीस दशमलव पाँच इंच, बीस दशमलव पाँच इंच होता है, या इसे हम सेंटीमीटर में कहेंगे इक्यावन दशमलव पाँच सेंटीमीटर होता है। अगर बालिका की बात किया जाए तो हम कहेंगे भैया जो बच्ची का अगर जो एकदम स्वस्थ है, एकदम अच्छा है, मतलब स्वस्थ है, हिष्ट पुष्ट है, तो बालिका का जो लंबाई होनी चाहिए वह 20 इंच का होना चाहिए, बालक का 20.5 इंच होना चाहिए। वहीं पर बालिका की अगर सेंटीमीटर में बात करें तो इक्यावन सेंटीमीटर होना चाहिए और वहीं बालक पर इक्यावन दशमलव पाँच सेंटीमीटर होना चाहिए। बात करें छः वर्ष में, छः वर्ष में आकार क्या हो जाना चाहिए बालक का, वह बालक का आकार कितना सेंटीमीटर हो जाना चाहिए, एक सौ पाँच, एक सौ आठ दशमलव पाँच सेंटीमीटर, कितना, एक सौ आठ दशमलव पाँच सेंटीमीटर हो जानी चाहिए। वहीं पर बात किया जाए, वहीं पर अगर बालिका की आप बात करते हैं तो छह वर्ष के अंत में, क्योंकि छह वर्ष तक क्या होता है, शैशवावस्था होता है, तो कम से कम बात करें एक सौ सात दशमलव चार सेंटीमीटर उसकी क्या हो जानी चाहिए, लंबाई हो जानी चाहिए, हाइट हो जानी चाहिए। इस बात को आप लोग ध्यान देंगे। तो जब बच्चे का जन्म होता है, बालक है तो समझ रहे हैं, बालिका है तो भी आपके सामने है। छह वर्ष के अंत में बालक की बात करें तो भी सामने दिखाई दे रहा है, बालिका का भी दिखाई दे रहा है। तो इसको आपको अपने दिमाग में रखते हुए चलना है दोस्त। आगे हम बात करें तो कुछ इन्फॉर्मेशन है, वह इन्फॉर्मेशन की बात करें R O A R O complete batch से संबंधित या आपकी इन्फॉर्मेशन है, आप सभी बैच से जुड़ सकते हैं। दो नंबर दिए गए हैं, अगर कोई दिक्कत हो तो आप इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। साथ ही साथ बात करेंगे भार पर बात करेंगे, भार या वेट पर हम सभी बात करने वाले हैं। भार की बात करें, अगर बालक की बात करते हैं दोस्त, वह तीन दशमलव तीन दशमलव दो के जी से बात किया जाए सात दशमलव एक पाँच पाउंड तक होना चाहिए। जन्म के समय, जन्म के समय अगर बालक की बात करें, बालक की भार कितनी होनी चाहिए, तो आप कहेंगे भैया वह तीन दशमलव तीन दशमलव दो के जी के आसपास होना चाहिए। कितना होना चाहिए? तीन दशमलव दो के जी के आसपास, या आप पाउंड में कह सकते हैं सात दशमलव एक पाँच पाउंड के आसपास होना चाहिए। अगर बालिका की बात करें तो वह जन्म के समय कितना होना चाहिए? तीन के जी या सात दशमलव एक तीन पाउंड के साथ होना चाहिए। जन्म के समय है। बालिका की बात करें, बालक की बात करें, बालक तीन दशमलव तीन दशमलव दो के जी, बालिका तीन के जी, पाउंड में ध्यान देंगे। अगर छह वर्ष की बात करें, छह वर्ष में भार मतलब छह वर्ष में भार बालक का कितना होना चाहिए, वह अगर स्वस्थ है तो सोलह दशमलव तीन के जी, वहीं पर छह वर्ष तक में बात करें बालिका की वेट कितनी होनी चाहिए, सोलह के जी तक होनी चाहिए। तो समझ लीजिए, सीख लीजिए, समझते हुए आगे चलेंगे तो फिर कठिनाई नहीं होगी। अगर इससे कम है तो आप जानिए बच्चा स्वस्थ नहीं है पूरी तरीके से, आपका आपको जो खान पोषण है या उसका पोषण सही तरीके से आप प्रोवाइड करो जिससे बच्चा क्या हो जाए, स्वस्थ हो जाए। तो इसे समझते हुए चलना है, क्योंकि देखिए आप सभी की बात करें, जो भी इसमें जो बालक हैं, जो लड़के हैं, जो भी पढ़ रहे हैं बाल मनोविज्ञान, उनके लिए तो इम्पोर्टेंट है, लड़कियों के लिए ज़्यादा खासकर इम्पोर्टेंट होता है। क्यों बाल मनोविज्ञान की बात करें, क्योंकि ये सभी डेटा अगर आप ध्यान दें या डेटा आपको याद रहा, भविष्य में आपको याद रहा, तो कभी ना कभी आप क्या होंगी, कभी ना कभी आप, क्योंकि जो माँ होती हैं वह बच्चों के सबके बच्चों के सबसे नज़दीक होती हैं। जो पिताजी हैं वह शाम को सुबह के समय बच्चे के साथ होते हैं और दिन के समय अपना बात करें कोई ऑफिस का काम है, कोई वर्क है, वहाँ चले जाते हैं। लेकिन जो बच, जो बच्चा है वह मम्मी या माता के साथ सबसे ज़्यादा टाइम तक रहता है। इसलिए अगर बात किया जाए कोई भी विकार हो, कोई दिक्कतें होती हैं, तो सबसे पहले उसी के बच्चे के मम्मी या माता जी को पता चलता है। और इससे अगर आप आपको थोड़ी सी जानकारी रही बाल मनोविज्ञान की या CDP की जानकारी रही, याद है, तो आपको पता चल चल पता चल पाएगा कि बच्चे में क्या दिक्कतें हैं और इसी हिसाब से क्या कर पाएंगे आप चीज़ों को समझते हुए उसके पिताजी से बताएंगी और बताएंगी तो उसका निराकरण सही तरीके से सही टाइम पर हो पाएगा। इसलिए बालक को पढ़ना ही जरूरी है, लेकिन साथ साथ बात करें जो हमारी जो महिलाएं हैं उनके लिए बहुत ज़रूरी है, लड़कियों के लिए बहुत ही ज़रूरी है, या भी आप लोग ध्यान देते हुए चलते रहें। आपको सीखना है, समझना है, आगे बढ़ना है। आगे दोस्त बात करें करा कि अब भैया सिर और मस्तिष्क की बात कर लेते हैं। हेड जो हेड और ब्रेन है उसकी साथ बात करते हैं। नवजात शिशु का सिर उसके शरीर की अपेक्षा क्या होता है, बड़ा होता है। आप जानते भी हैं जो बच्चा नवजात शिशु होता है, जब देखे होंगे जन्म होता है तो बच्चे का जो सिर है उसकी बात करें वह शरीर की अपेक्षा की बात करें बड़ा होता है, ज़्यादा बड़ा होता है। और करें जन्म के समय बात किया जाए, जन्म के समय बात करें सिर की लंबाई, जन्म के समय सिर की लंबाई की बात करें कुल शरीर की लंबाई का कितना होता है, एक बटे चार या एक चौथाई आप कह सकते हो। ध्यान दें, बहुत इंपॉर्टेंट डेटा है। अरे भैया जन्म के समय अगर बात किया जाए बच्चे का जो सिर की लंबाई है, जो सिर की लंबाई है वह शरीर की लंबाई का कितना होता है, एक बटे चार होता है। या आपको याद होना चाहिए और एग्जामिनर कई बार पूछा है कि सिर की लंबाई शरीर की पूरी लंबाई का एक बटे चार होता है। जन्म के समय बात करें मस्तिष्क का भार की बात करें, वेरी इंपॉर्टेंट है, 350 ग्राम होता है। जन्म के समय जब बच्चे का जन्म होता है तो 350 ग्राम तक होता है। अगर बात करें जब जो 6 वर्ष की आयु तक बात करें वह उसका भार कितना हो जाता है मस्तिष्क का, वह एक दशमलव दो के जी दो पाँच के जी तक हो जाता है, एक दशमलव दो पाँच के जी तक हो जाता है। और जन्म के समय बात करें 350 ग्राम और जब 6 वर्ष का बच्चा हो जाता है तो एक दशमलव दो पाँच के जी तक उसका मस्तिष्क का भार हो जाता है। हड्डियों की बात कर लेते हैं, बोन्स की बात कर लेते हैं कि अब भाई बोन्स कितने हड्डियां होती हैं नवजात शिशु में। नवजात शिशु में बात करें हड्डियों की संख्या की बात करते हैं तो 270 तक होती हैं। कितनी होती हैं? जब बच्चे का जन्म होता है तो बच्चे में अगर हड्डियों की संख्या कोई व्यक्ति पूछे तो आप कहेंगे भैया 270 होती हैं। लेकिन बात किया जाए हड्डियों की जो सुदृढ़ होने की प्रक्रिया है, जब बच्चे, बच्चा देखे होंगे छोटा है, बच्चा छोटा है तो उसके जो हड्डियों की मजबूतीकरण है, जो हड्डियां मजबूत होती हैं वह सुदृढ़ होने की जो प्रक्रिया कहलाती है वह क्या कहलाती है, अस्थिकरण, या इसे हम बोल सकते हैं अस्थि विकास बोला जा सकता है, ओसिफिकेशन आप कह सकते हैं, या इसे बोल सकते हैं अस्थिकरण बोल सकते हैं, या अस्थि विकास बोल सकते हैं। जो बच्चों की हड्डियां सुदृढ़ होती हैं उसे हम कह सकते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट यह है कि जन्म के समय बच्चे की जो हड्डियों की संख्या कितनी होती है तो आप कहेंगे भैया 270 हड्डियां होती हैं। आगे बात करें दांत की बात कर लेते हैं, भैया दांत कितने होते हैं जब बच्चा शैशवावस्था में होता है। जन्म के समय बात करें शिशु के दांत होते ही नहीं हैं। जन्म बच्चे का जन्म होता है तो दांत नहीं पाए जाते, या भी आप जानते होंगे क्योंकि यह बेसिक नॉलेज है, इसे आप देखने से ही आप थोड़ा सा अपने दिमाग को रिवर्स करें तो आपके जब किसी घर में कोई छोटा बच्चा जन्म लिया हो तो उसे देखें तो उसके समय, जन्म के समय दांत होते ही नहीं हैं और इससे स्पष्ट आप समझ सकते हैं। तो सुन देखिए, जब आप शैशवावस्था पढ़ते हैं या बाल्यावस्था पढ़ते हैं या किशोरावस्था पढ़ते हैं तो एक बार आपके आसपास छोटे बच्चे होंगे या बात किया जाए आप इतने बड़े हो गए हैं कि एक बार अपने माइंड को रिवर्स करके समझ सकते हैं कि भैया क्या चीज़ें हुई रही होंगी शैशवावस्था में जब थे, क्योंकि यही शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था को अगर आप समझना है तो अपने ऊपर या आपके अपने पड़ोस के ऊपर या किसी व्यक्ति ऐसा हो जो आपके नज़दीक हो उसके ऊपर आप थोड़ा सा समझ करके इसे अच्छे तरीके से सीख सकते हैं। दोस्त बात करें शिशु में, शिशु में लगभग बात करें जो 20 होते हैं, लगभग शिशु में लगभग 20 दूध के दांत आते हैं। कितने आते हैं अगर आपसे पूछा जाए, क्योंकि आप जान, जानते हैं कि दोस्त 32 दांत ही होते हैं और उसमें जो 20 दूध के दांत शुरुआत में आते हैं, बाद में गिर भी जाते हैं, लेकिन कर लगभग एक वर्ष की आयु तक सभी क्या होते हैं, दांत आ जाते हैं। मतलब जो दूध के दांत होते हैं वह 20 दूध के दांत होते हैं और एक वर्ष तक में आते हैं। जब बच्चा एक वर्ष का होता है वो दूध के दांत बीसों आ जाते हैं। कर शिशु में स्थायी दांत लगभग लगभग बात करें पांचवें से छठवें वर्ष की आयु में निकलने लगते हैं। जब बच्चा पांच से छह वर्ष की आयु में पहुंचता है तब बच्चे के जो स्थायी दांत हैं, जो पूरे जीवन दांत चलेंगे, वह दांत क्या होते हैं, निकलते हैं। और कह रहा है तथा इसी आयु में क्या होते हैं, दूध के दांत गिरने लगते हैं। जब बच्चा धीरे धीरे नए जो स्थायी दांत आते हैं और धीरे धीरे जो दूध के दांत हैं वो गिरने शुरू हो जाते हैं, मतलब एक एक करते जाते हैं, जो स्थायी दांत वो आते रहते हैं। और एक वर्ष के अंत तक बात करें लगभग जो 20 दूध के दांत होते हैं वो सारे के सारे आ जाते हैं। या भी आपको सीख लेना है। आगे दोस्त बात करें तो करें शैशवावस्था और गामक विकास पर चर्चा कर लेते हैं। शैशवावस्था जो इन्फेंसी है और उसकी जो बात किया जाए उसके मोरल डेवलपमेंट की बात, मोटर डेवलपमेंट की बात करते हैं। गामक विकास में बात करें, गामक विकास से तात्पर्य अगर आप जानते हैं जोड़ें तो कह गामक विकास से तात्पर्य बालक के जो शक्ति है और बात किया जाए साथ ही साथ गति है और या मांसपेशी है के विकास से हम सीख जा सकते हैं। जो बालक की शक्ति, गति, मांसपेशी है, इसके विकास से हम जोड़ सकते हैं। अतः हम इस प्रकार से बात करें, अतः हम इस प्रकार से संक्षेप में कहा जा सकता है, इसे हम कह सकते हैं संक्षेप में भैया कि बालक में जो क्रियाएं करने की क्षमता है, करने की जो क्षमता का विकास ही क्या कहलाएगी, वह गामक विकास कहलाता है। मतलब ध्यान दें, बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है, जो बालक में जो कोई क्रिया कर रहा है, जो एक क्रिया कर रहा है, उन्हें करने के लिए जो बच्चे के पास क्षमता का विकास ही क्या कहलाएगी, वह गामक विकास कहलाती है। गामक कौशल का विकास बाल्यावस्था, गामक कौशल का विकास बालक में समानता बात करें वह समान से विशिष्ट की ओर चलती हैं। कैसे चलती हैं? जो गामक विकास कैसे होते हैं बच्चे में, वह सामान्य से विशिष्ट की ओर चलती हैं। या भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, अगर आपसे कहे भैया कौशल विकास, जो गामक कौशल का विकास होता है बालक में कैसे किस से किस तरफ चलता है, तो आप कहेंगे सामान्य से नॉर्मल टू स्पेसिफिक या सामान्य से विशिष्ट की ओर चलती है। आगे बात करें दो महत्वपूर्ण चीजें हैं, करें विभिन्न गामक योग्यताओं की बात करें, डिफरेंस मोटर एबिलिटीज की बात करें, करें सिर के क्षेत्र की गामक योग्यता की बात करें तो शुरुआत में बच्चा क्या करता है, शुरुआत में जब छोटा होता है तो उसमें बात करें तो कह रहा है कि भैया गामक क्रियाओं में दो तरीके, जब बच्चा सिर के क्षेत्र का गामक योग्यता होती है, जो सिर का ये है सिर, सिर की जब विकास होता है गामक क्रियाओं की, तो कह रहा है कि गामक क्रियाओं में सिर का उठाना बच्चा करता है, साथ साथ आंखों की जो गतिविधि है, जो आंख इधर उधर करता है चकर मकर या और मुस्कुराना, ये क्या आती हैं सिर के क्षेत्र की जो गामक योग्यताएं हैं। या तीन चार चीजें बच्चा जो दो तीन पॉइंट देख रहे हैं ना, आंखों की गतिविधि है, साथ ही साथ बात करें सिर को उठाना है, मतलब कोई आ रहा है तो सिर उठाकर देखना, कोई बगल से गुजर रहा है तो आंखों की जो गतिविधि है उससे समझना, या बात करें मुस्कुराना, अगर बात उस व्यक्ति को पसंद करता है तो मुस्कुरा देगा, नहीं पसंद करता होगा तो रोना शुरू कर देगा। तो इस तरीके से गामक क्रियाओं की बात करें तो वह आप कह सकते हैं कि सिर के जो क्षेत्र हैं इस तरीके से बच्चे का विकास होता है। आगे बात करें हाथ का गामक योग्यता की बात करें, हाथ की जो गामक योग्यता है उसका, जैसे हाथ का मैंने आपको मैंने सिर के क्षेत्र का बता दिया, अब हाथ का क्षेत्र की बात करें कैसे होता है। नवजात शिशु में जन्म के समय ही क्या होती है, भुजाओं में गति पाई जाती है। जब बच्चा जन्म लेता है उसी समय भुज, भुजाओं में बात किया जाए वह गति पाई जाती है, क्योंकि आप देखते होंगे हाथ होथ हिला लेता है शुरुआत में ही। करा कि भैया लीमैन कहते हैं कि सातवें माह में, जो सातवें माह में बच्चा होता है तो करा कि सातवें माह में बालक में एक से अधिक वस्तु को पकड़ने की क्षमता का विकास हो जाता है। जैसे बात किया जाए अगर बचवा बच्चा सात माह का है, छोटा बच्चा है, सात माह का हो गया है, उसे एक बात करें एक हाथ में बात करें एक से दो वस्तु को आराम से पकड़ लेगा, एक से अधिक वस्तु को एक हाथ में पकड़ लेता है। आगे बात करें करें कि धड़ के गामक योग्यता, अब जब आप अपने हाथ का देख लिया, आपने सिर का देख लिया, अब हम धड़ का देख लेते हैं। करें छह माह की आयु में बालक क्या करता है, करवट बदल लेता है। बच्चा कब कितने माह में बदलता है, छह माह का बच्चा होता है तो वह करवट बदल लेता है, मतलब एक तरफ से दूसरी तरफ सिर या अपने बॉडी को आराम से कन्वर्ट या इधर उधर करते हैं शुरू कर देता है। कब, छह माह की माह की उम्र तक।
छः माह की उम्र में बच्चा रहेगा तो उसका जो बालक का जो करवट है आराम से ले लेता है। वहीं पर बात करें सातवें माह में बात किया जाए, बालक एक से अधिक वस्तु को पकड़ने की क्षमता भी हो जाती है या हाथ का गामक योग्यता है। गामक योग्यता के प्रकार की बात करें, आपने देखा, अब मैंने आपको सिर की बात की, मैंने आपको हाथों की बात की, मैंने आपको धड़ की बातें की, तो इस तरीके से आप सक, सीख सकते हैं कि बच्चे में जो गामक क्रियाओं को करने मतलब जो गामक योग्यता है उनका विकास कैसे होता है। साथ ही साथ बात करें गामक योग्यता का प्रकार वेरी इंपॉर्टेंट है जो आपके पेपर में देखने को मिलता है, बहुत महत्वपूर्ण चीजें हैं या आपको यहाँ से CTET के पेपर में देखने को बहुत सारे प्रश्न मिलते हैं। टाइप ऑफ मोटर एबिलिटीज की बात करें, करें कि गामक योग्यता या गत्यात्मक कौशल मुख्य रूप से कितने प्रकार के, दो प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के भैया? वह दो प्रकार के होते हैं। एक तो करा कि गामक कौशल, एक करा गामक कौशल दो तरीके से करा, स्थूल गामक कौशल, एक करा है सूक्ष्म गामक कौशल। स्थूल गामक कौशल जिसे बोलते हैं ग्रॉस मोटर स्किल बोलते हैं, और सूक्ष्म गामक कौशल को बोलते हैं फाइन मोटर स्किल्स बोलते हैं। तो आप सीख गए होंगे, मतलब स्थूल का मतलब होता है जब बच्चा किसी चीज को बड़े भागों का यूज करके पकड़े, अपने शरीर के बड़े भागों का यूज करे, तो वह क्या होगा, स्थूल होगा। जब बच्चा छोटे भाग, किसी शरीर के छोटे भाग से उस वस्तु को पकड़ने या एक्टिविटीज करे छोटे भागों से, तो हम सूक्ष्म गामक कौशल की बात करते हैं। कुछ महत्वपूर्ण चीजें हैं गामक कौशल में ध्यान देंगे। जैसे बात किया जाए गामक कौशल की बात करें, स्थूल गामक कौशल आपके सामने है और सूक्ष्म गामक कौशल है। इसमें से बात करें, यहाँ पर स्थूल की बात करेंगे, शारीरिक गतिविधियां, शारीरिक संतुलन या गति व नियंत्रण आदि में क्या होती है, योग्यता होती है। और इसमें बात करें शरीर के बड़े भाग का क्या होता है, प्रयोग होता है, इस बात को ध्यान देंगे। स्थूल गामक कौशल में क्या होगा, छोटी मांसपेशियों के नियंत्रण की योग्यता होती है। जैसे बात करें, अभी आप देख पा रहे हैं जो हम पेन से लिख रहे हैं मार्कर पर, या किसके अंतर्गत आएगा, या आएगा भैया सूक्ष्म गामक कौशल के अंतर्गत आएगा। अगर आपसे कहा जाए कि एक पर पे अगर हम खड़े हो जाएं या हम दौड़ने लगे या कूदने लगे तो वह क्या कहलाएगा, वह बात किया जाए उसे हम स्थूल बोलेंगे। अगर जब बड़े भाग, शरीर के बड़े भाग का यूज हो रहे हों तो स्थूल के अंतर्गत, छोटे भाग का यूज हो रहा है, क्योंकि आप लिख रहे हो, पेन पकड़े हो, लिख रहे हो, तो आप क्या पूरे शरीर को हिला रहे हो? नहीं, सिर्फ हाथों का, इसके हाथों को इस तरफ उस तरह कर रहे हो और लिखते चले जा रहे हो। दोस्त आगे बात करेंगे शैशवावस्था में मानसिक विकास की चर्चा कर लेते हैं।
बात कर रहा है मेंटल डेवलपमेंट इन इन्फेंसी की बात करते हैं, जो बहुत महत्वपूर्ण चीजें हैं। करा कि भैया मानसिक विकास के अंतर्गत, मानसिक विकास के अंतर्गत हम बात कर सकते हैं बच्चे का जो भाषा है, जो बच्चे का लैंग्वेज है, साथ साथ स्मृति है, तर्क है, तर्क है, चिंतन है, कल्पना है या निर्णयन है आदि योग्यताएं क्या होती हैं, समाहित होती हैं। किसमें? मानसिक विकास के अंतर्गत। आप जानते हैं किसी व्यक्ति का या मेंटल डेवलपमेंट है वह इन्हीं चीज़ों से चलता है। जैसे बात करें तर्क हो गया, स्मृति हो गई, भाषा हो गई, या सभी आपके मानसिक पक्ष हैं। अगर आपके मानसिक पक्ष आपका मानसिक रूप से संतुलन में नहीं है तो इन चीज़ों का आप यूज सही तरीके से नहीं कर पाएंगे। अगर शैशवावस्था में बात करें, शैशवावस्था में मानसिक विकास अत्यंत क्या होता है कि तीव्र गति से होता है। क्या होता है दोस्त? वह मानसिक विकास अत्यंत बहुत तीव्र गति से होता है। कब? जब बच्चा शैशवावस्था में होता है। वहीं पर कह रहा है मनोवैज्ञानिकों के अनुसार तीन वर्ष की आयु तक, बात किया जाए मनोवैज्ञानिकों के अनुसार तीन वर्ष की आयु तक बच्चा लगभग बात करें पचास परसेंट मानसिक विकास हो जाता है। कितना हो जाता है दोस्त? बात करें अगर वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जब बच्चा तीन वर्ष का होता है तो लगभग लगभग जितना पूरे जीवन में उसका मानसिक विकास होना है उसका लगभग लगभग पचास परसेंट बच्चे का मानसिक विकास हो जाता है। कारण नवजात शिशु, नवजात शिशु का जो मस्तिष्क कोरे कागज के समान होता है, या कहने वाला व्यक्ति कौन है? जॉन लॉक महोदय है। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगर आपसे कहे कि कोरे, जो कोरे कागज के समान होता है, जो बच्चे का मतलब नवजात शिशु का जो मस्तिष्क है वह कोरे कागज के समान होता है, किसने कहा है? तो आप कहेंगे जॉन लॉक ने कहा है। ये चीजें पूछी गई हैं। अब हम बात कर लेते हैं शैशवावस्था की बात करें, शैशवावस्था और शिक्षा की बात कर लेते हैं। शैशवावस्था में शिक्षा किस किस चीजों का दिया जाए, कुछ महत्वपूर्ण चीजें हैं जो चित्रात्मक रूप से आपके सामने दिखाई गई हैं, इसे हम थोड़ा सा समझने की कोशिश करेंगे। शैशवावस्था और शिक्षा की जब आप चर्चा करते हैं दोस्त, तो कह रहा है यहाँ पर सीखें, कह रहा कि भैया एजुकेशन की बात करें, शैशवावस्था और शिक्षा की बात की जाए, अरे अच्छी आदतों का क्या हो, अच्छी जब बच्चे को हम शैशवावस्था में हो तो हम अच्छी आदतों का निर्माण करना सिखाएं। साथ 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 बात करें उचित व्यवहार, अच्छी आदत क्या क्या है, अच्छी आदतों का निर्माण, जैसे बच्चे शैशवावस्था में है तो खाना खाने जा रहा है तो कहें भैया देखो एक काम करो, लाइफ बॉय से हाथ धो करके खाना खाना चाहिए, या अच्छी आदत है। या मॉर्निंग के टाइम जो आप ब्रश कर लो तो कुछ खाओ, ये सारी चीज़ें क्या हैं, अच्छी आदत का बात है। उचित व्यवहार बात करें तो जो उचित हो वही उसी प्रकार का व्यवहार करें। कोई घर में है, कोई घर का सदस्य, कोई बाहरी सदस्य आया है तो बच्चे को पैर छूना या सम्मान के साथ चीज़ें ले आकर देना, तो ये सारी चीज़ें अच्छी आदत है। उचित व्यवहार करना या उचित क्या देना, एनवायरनमेंट देना। तो अगर शिक्षा के क्षेत्र बात करें तो इस तरीके से हम दें, उचित एनवायरनमेंट दें, क्योंकि उचित एनवायरनमेंट देंगे तो बच्चा स्वतंत्र रूप से बच्चे का जो मेंटल प्रोसेस है, जो मस्तिष्क, जो उसका जो इन्वायरमेंट है मस्तिष्क का या उसका जो टोटल इन्वायरमेंट है वो मानसिक रूप से बहुत अच्छे से डेवलप हो पाएगा और अच्छा इन्वायरमेंट में जब रहेगा तो बच्चे का अच्छी तरीके से विकास होगा या कहता है उचित वातावरण। अगर जिज्ञासा संतुष्टिकरण की बात करें तो बच्चे के जो जिज्ञासा उत्पन्न होती है जब बच्चा शैशवावस्था में होता है, उसकी जिज्ञासा को हम क्या करनी चाहिए, संतुष्ट करना चाहिए, क्योंकि जिज्ञासा को उसे डांट, जो जो भी चीज़ें पूछे उसे डांटना नहीं चाहिए कभी भी। डांटेंगे तो जिज्ञासा वहीं पर मर जाएगी, खत्म हो जाएगी और बच्चा सीख नहीं पाएगा पूरे जीवन। तो जब भी बच्चा पूछे, छोटा हो तो आप जरूर बताएं, नहीं आपको आता है तो किसी से पूछ कर बताएं। तो इससे क्या होगा, बच्चे में जिज्ञासा होगी, बच्चा आगे बढ़ पाएगा। कर की क्रिया आधारित शिक्षा, मतलब बच्चा बात करे कहीं ना कहीं आप बच्चों को करके सिखाने की कोशिश कीजिए, मतलब को बच्चे को रटिए मत, रटा कर मत सिखाइए, क्रिया करके थोड़ा सा सिखाने की बात करें। मूल प्रवृत्तियों को प्रोत्साहन दीजिए, क्योंकि मूल प्रवृत्तियों से आधारित होकर बच्चा व्यवहार करता है और उसके जो संवेग हैं उसे हम क्या करें, उसको सपोर्टिव करें, सपोर्ट करें, क्योंकि बच्चा अभी मूल प्रवृत्तियों के आधार पर सीखेगा। चित्रों कहानियों के द्वारा हम शिक्षा देंगे, साथ ही साथ खेल द्वारा शिक्षा, मतलब बच्चे को खेल खेल के माध्यम से बच्चे को पूरे नॉलेज दे देंगे और चित्रों कहानियों के द्वारा शिक्षा देने की कोशिश करेंगे। तो आपको आपके सामने शिक्षा की बात करें तो शैशवावस्था में किस प्रकार की शिक्षा देनी चाहिए, इस बात को आप सीख गए होंगे। अब अच्छे से कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा। दोस्त, अच्छे से सीखना है, समझना है और हम, मेरा प्रयास है कि आपको अच्छे तरीके से सिखाएं और समझाएं। या तो आपके सामने शैशवावस्था से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें थी, शैशवावस्था से संबंधित क्या थी, महत्वपूर्ण चीज़ें थी। अब आपके सामने कुछ प्रश्नों की श्रृंखलाएं होंगी शैशवावस्था से संबंधित, जो आपके पेपर में आए हुए हैं और आने की संभावनाएं होंगी, उस तरीके से प्रश्न रखने का प्रयास किया गया है। तो आप जरूर हर प्रश्नों का आंसर देंगे और चीज़ों को सीखेंगे, कॉन्सेप्ट सीख गए होंगे। शैशवावस्था का मतलब क्या है, क्या सेंस है, शैशवावस्था में जो शारीरिक विकास है कैसे होती है, मानसिक विकास कैसे होता है, तो ये सारी पक्ष आपको समझ में आया होगा, विशेषताएं समझ में आई होंगी, शैशवावस्था की परिभाषाएं समझ में आई होंगी, साथ ही साथ शैशवावस्था में शिक्षा किस प्रकार की देनी चाहिए यह आपको समझ में आ गया होगा। शैशवावस्था में बात किया जाए, साथ ही साथ आपने यह देखा होगा शैशवावस्था की जो अन्य नाम है वह भी, उसके साथ साथ आपने देखा कि शैशवावस्था को हम किस प्रकार से एक नोट या, या इन्फेंसी या इनफैक्ट या इन प्लस फेरी या किस भाषा का शब्द है, इन सभी को अच्छे से कॉन्सेप्चुअल नॉलेज हम देने का प्रयास किए हैं। आपको पूरी तरीके से सीख पाए होंगे या मुझे पूरी तरीके से विश्वास हो पा रहा है कि आप जरूर पूरी तरीके से सीख गए होंगे। दोस्त, एक इन्फॉर्मेशन है, वह इन्फॉर्मेशन है अपनी हिंदी की क्लास की, आर ओ ए आर ओ की बात करें, प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा के लिए आप इसे बुक को परचेज कर सकते हैं। साथ ही साथ समान अध्ययन की समीक्षा अधिकारी और A R O A R O A R O की बात करें तो समान अध्ययन की बुक है, वह आप बात करें प्री और मेंस दोनों के लिए पुस्तक है, इसे भी आप परचेज कर सकते हो। आगे हम दोस्त बात करेंगे, अब प्रश्नों की श्रृंखलाएं हैं, उस प्रश्नों की श्रृंखला के माध्यम से आपको स्पष्ट रूप से आंसर देना है कि आपने क्या सीखा है, जो मैंने अभी कॉन्सेप्ट आपको बताए। ध्यान दें करा कि किस अवस्था में शारीरिक वृद्धि तीव्र गति से होती है, आरंभिक बाल्यावस्था, शैशवावस्था या किशोरावस्था या शिक्षा काल। बहुत महत्वपूर्ण है, किस अवस्था में शारीरिक वृद्धि होती है, किस अवस्था में शारीरिक वृद्धि तीव्र गति से होती है, आप बताएंगे इसमें से कौन सा राइट होगा। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बताते हुए चले और आंसर देते हुए चलेंगे दोस्त। इसमें से क्या राइट होगा, तो हम जानते हैं भैया जो किस अवस्था में शारीरिक जो वृद्धि है तीव्र गति से होती है, मैंने आपको बताया था शैशवावस्था में होती है। राइट ऑप्शन होगा बी। आपको ज़्यादा बताने की जरूरत है नहीं, बस आंसर आप टिक करते हुए चलो, क्योंकि मैंने आपको पूरी तरीके से कॉन्सेप्ट समझाया हुआ है। अगर शैशवावस्था की मुख्य विशेषता क्या नहीं है, मतलब इसमें से कौन सी विशेषता इसमें से शैशवावस्था की नहीं होगी। अगर सीखने की प्रक्रिया में तीव्रता, जिज्ञासा की प्रवृत्ति, अनुकरण द्वारा सीखने की प्रवृत्ति, चिंतन प्रक्रिया। जी बताएंगे इसमें से कौन सी विशेषता शैशवावस्था में नहीं पाई जाती है। तो मैंने आपको बताया सीखने की प्रक्रिया सबसे तीव्र होती है। सीखने का अनोखा काल की बात करें तो वैलेंटाइन ने महोदय महोदय ने कहा है। और जिज्ञासा की प्रवृत्ति सबसे तेज होती है, साथ ही साथ अनुकरण द्वारा बच्चा सीखता है, लेकिन चिंतन की प्रक्रिया नहीं होती है, क्योंकि बच्चा अभी उसमें जो रीजनिंग थिंकिंग है, रीजनिंग बेस्ड थिंकिंग है, उसका डेवलप नहीं हुआ है। और इसीलिए आपकी बात करें डी ऑप्शन आपका क्या होगा, जो राइट ऑप्शन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे। शैशवावस्था में बच्चों का क्रियाकलाप कैसा होता है? मतलब मूल प्रवृत्त्यात्मक होता है, संरक्षित होता है, संज्ञानात्मक होता है, संवेगात्मक होता है। तो मैंने आपको बताया था जो शैशवावस्था में बच्चे का क्रियाकलाप है वह कैसे होता है, मूल प्रवृत्तियों पर आधारित होता है। क्या होता है? मूल प्रवृत्तियों पर आधारित होता है। क्या हो रहा है? मूल प्रवृत्त्यात्मक होता है। या आपको मैंने पहले ही बताया था जो बच्चा कार्य करता है मूल प्रवृत्तियों पर आधारित होकर के क्रियाकलाप करता है। राइट ऑप्शन कौन सा होगा? वह करेक्ट ऑप्शन आपका होगा ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। प्रश्न संख्या नेक्स्ट पर फोर्थ नंबर की बात करेंगे। शैशवावस्था शब्द कौन सी भाषा से बना हुआ है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्त, अभी मैंने आपको कॉन्सेप्ट समझाया है। बात किया जाए करा कि लैटिन भाषा के, ग्रीक भाषा के, अंग्रेजी भाषा या अरबी भाषा। कह शैशवावस्था शब्द किस भाषा से बना हुआ है? अच्छा प्रश्न है। मैंने दोस्त आपको बताया था इन्फेंसी बोली जाती है। इन्फेंसी जो इनफैक्ट शब्द से बना हुआ है, किससे? इनफैक्ट शब्द से बना हुआ है। इनफैक्ट शब्द हमने बताया था, इनफैक्ट शब्द बताया था। इनफैक्ट शब्द किससे? दो शब्दों से बना है। वह किस शब्द से? In plus, in plus, in plus फेरी से बना हुआ है। इन प्लस फेरी से बना हुआ है। इनका मतलब होता है दोस्त, इनका मतलब होता है आप जानते हैं नहीं होता है, इनका मतलब होता नहीं, और फेरी का मतलब होता है बोल पाना, बोल पाने में अयोग्य, बोल पान, बोलने में, बोलने में योग्यता, मतलब नहीं बोलने में, मतलब बोलने में योग्यता की बात करें, नहीं बोल पाना मतलब जब तक नहीं बच्चा बोल पाता तभी तक क्या बोला जाता है, इन्फेंसी बोली जाती है। और यही हमने आपको समझाया था, या मैंने बताया था जो लैटिन भाषा का शब्द है, किस भाषा का, लैटिन भाषा का शब्द है, या मैंने आपको बताया था इनफ्लस फेरी से बना हुआ है जो इन्फेंसी बनी हुई है। तो राइट ऑप्शन होगा आपका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न में चलेंगे, नार्सिज्म शब्द किस मनोवैज्ञानिक से जुड़ा हुआ है? वेरी इंपॉर्टेंट है। नार्सिज्म शब्द मैंने आपको बताया था, नार्सिज्म इसे बोल सकते हैं स्वप्रेम, स्वप्रेम या नार्सिज्म जिसे हम बोल सकते हैं स्वार्थी स्वभाव। क्या बोल सकते हैं? स्वार्थी स्वभाव बोल सकते हैं, स्वार्थी स्वभाव, स्वभाव बोल सकते हैं। तो आप जानते हैं स्वार्थी स्वभाव किस अवस्था में बच्चे में होता है, वह ज्यादा करके शैशवावस्था में होता है। किसमें होता है? शैशवावस्था में होता है। और किस मनोवैज्ञानिक से जुड़ा है यह भी आप बता सकते हैं। क्या फ्रायड हैं, वुडवर्थ हैं, कोलर हैं, पियाजे हैं? ये बताएंगे इसमें से क्या राइट होगा दोस्त। करेक्ट ऑप्शन कौन सा है? वेरी इंपॉर्टेंट राइट क्वेश्चन बताने की कोशिश करेंगे, क्या ऑप्शन इसमें से करेक्ट होगा। दोस्त आप जानते हैं फ्रायड का है, आपको मैंने पहले ही बताया था नार्सिज्म शब्द इलेक्ट्रा ओडिपस ग्रंथ ये किसके द्वारा दी गई है? फ्रायड के द्वारा दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे, प्रश्न संख्या छह पर, अनुकरण की प्रवृत्ति किस अवस्था की विशेषता है? बाल्यावस्था पर, शैशवावस्था का, प्रौढ़ावस्था का, किशोरावस्था का। अनुकरण की प्रवृत्ति किस अवस्था की विशेषता है? तो मैंने बताया था किसकी है, शैशवावस्था की है, इन्फेंसी की है। क्योंकि बात किया जाए आप बच्चा किस जो अनुकरण करके बच्चा सीखता सबसे ज्यादा, वह चाहे अपनी मम्मी का, पिताजी का, माताजी का, भाई का, बहन का, या किसी दादा दादी का, किसी भी व्यक्ति का अनुकरण करके सीखता है, वह सबसे ज्यादा शैशवावस्था में। और राइट ऑप्शन होगा आपका बी ऑप्शन राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर का शैशवावस्था जीवन का सबसे महत्वपूर्ण काल, काल है, किस मनोवैज्ञानिक ने कहा है? क्या स्किनर ने, फ्रायड ने, वुडवर्थ ने, रॉस ने? ये बताएंगे इसमें से कौन सा राइट होगा। अच्छा प्रश्न है दोस्त, बताएं आप सभी सेवंथ नंबर के लिए क्या करेक्ट होगा, आप बता सकते हैं इसमें से राइट आंसर क्या होगा। मैंने आपको दोस्त बताया था रॉस की डिफिनीशन में मैंने कहा था बच्चा शिशु कल्पना का नायक है जिसका भली भांति निर्देशन जरूरी है, मैंने रॉस की डिफिनीशन दी थी। साथ ही साथ मैंने आपको बताया था जीवन का सबसे महत्वपूर्ण काल किसने कहा है, वह फ्रायड महोदय ने कहा है। किसने कहा है? फ्रायड महोदय कहे हैं। आपको इंपॉर्टेंट की कैटेगरी में रखा था दोस्त। नेक्स्ट बात करेंगे प्रश्न संख्या आठ की बात करेंगे। अतार्किक चिंतन की चिंतन की उम्र कौन सी मानी जाती है? मतलब अतार्किक चिंतन बाल्यावस्था, शैशवावस्था, किशोरावस्था, प्रौढ़ावस्था। मतलब बच्चा तार्किक रूप से सोच ही नहीं पाता है, किस अवस्था की विशेषता है, किस अवस्था को माना जाता है, मैंने आपको बताया है, मैंने आपको सिखाया है दोस्त। आठ नंबर के लिए बताएं तो आज तार्किक चिंतन की अवस्था की बात करें, चिंतन की उम्र बोली जाती है दोस्त, वह शैशवावस्था बोली जाती है। राइट ऑप्शन होगा बी ऑप्शन राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर, शैशवावस्था सीखने का अनोखा काल है, या कथन किसका है? रोज का है, वुडवर्थ का है, वैलेंटाइन का है, वाटसन का है। बताएंगे इसमें से कौन सा राइट होगा। अच्छा प्रश्न है, आपको मैंने बताया वाटसन ने क्या कहा था, सीखने की गति और सीमा क्या होती है, एक निश्चित होती है। एक बात करें वह मैंने आपको बताया था वाटसन की, साथ ही साथ मैंने बताया था रोज की, मतलब बच्चा शिशु कल्पना का नायक है जिसका भली बात क्या है, निर्देशन जरूरी है, यह बताया था मैंने। बात किया वैलेंटाइन की डिफिनीशन मैंने बताया था, यह शैशवावस्था जीवन का सीखने का अनोखा काल है, या किसकी डिफिनीशन है, वैलेंटाइन महोदय की। राइट ऑप्शन होगा आपका सी ऑप्शन पूरी तरीके से करेक्ट है। क्या दोस्त, वह आपका सी ऑप्शन पूरी तरीके से राइट है। नेक्स्ट प्रश्न में चलेंगे, अगला नेक्स्ट प्रश्न, प्रश्न संख्या दस की बात करेंगे। करा ध्यान दें, हॉलॉक के अनुसार शैशवावस्था है जन्म से दो सप्ताह, जन्म से छह वर्ष, जन्म से दो वर्ष या जन्म से छह वर्ष छह माह। तो बताएंगे दोस्त आपसे कि हॉलॉक, हॉलॉक एलिजाबेथ हॉलॉक जो एक महिला मनोवैज्ञानिक है, वह इनकी बात करें उनके द्वारा क्या माना जाता है शैशवावस्था को, तो मैंने आपको बताया था हॉलॉक के अनुसार बताया था जीरो से चौदह दिन बताया था, चौदह दिन बताया था, या मैंने आपको बताया था जीरो से बताया था दो सप्ताह बताया था। क्या बताया था, जीरो से क्या बताया था, दो सप्ताह बताया हुआ था। तो राइट आंसर क्या होगा, जन्म से दो सप्ताह। करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, ए ऑप्शन राइट होगा। दोस्त अगला नेक्स्ट क्वेश्चन करा, शैशव काल की अवधि है जन्म से दो वर्ष तक, या जन्म से तीन वर्ष, या दो से तीन वर्ष, या जन्म से एक वर्ष। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। और यही प्रश्न बात करें आपके पेपर में UPTET, UPTET बात करें, UPTET 2019 में, UPTET बात करें UPTET 2017 में, UPTET 2017 में, UPTET 2021 में यह प्रश्न रिपीट हो सका हो गया है। क्या तीन चार बार यह रिपीट हुआ है, कई बार यह प्रश्न पूछा गया है और आप बता सकते हैं इसमें से क्या राइट होगा। दोस्त इसमें से बताएंगे कौन सा करेक्ट ऑप्शन होगा। तो मैंने आपको बताया था जन्म से मतलब शैशव काल मैंने आपको बताया था इस तरीके से जो ऑप्शन रहे, मतलब जब तक क्या बोला था मैंने, बोलने में अयोग्य, क्या बोला था, बोलने में अयोग्य, अर्थात बोला था बोलने में अयोग्य की बात करें तो बच्चा कब तक नहीं शाब्दिक अर्थ का प्रयोग नहीं कर पाता है, तो लगभग दो वर्ष तक नहीं कर पाता है। तो इसीलिए शैशवावस्था को क्या बोला जाता है, जीरो से दो वर्ष जो बोला जाता है, कुछ मनोवैज्ञानिक मानते हैं, और इसीलिए आपका जो राइट आंसर होगा जन्म से दो वर्ष होगा। क्या होगा दोस्त, वह जीरो से जो बात किया जाए जन्म से दो वर्ष। तो आपके सामने दोस्त शैशवावस्था से संबंधित मैंने कॉन्सेप्ट सिखाए, कुछ प्रश्नों की श्रृंखलाएं थी जो आपके पेपर में पूछी गई हैं और कुछ ऐसे प्रश्न हैं जो आ सकते हैं। इस तरीके से मैंने एक्सप्लेनेशन के माध्यम से सिखाने की कोशिश किया। आप जरूर सीख पाए होंगे और ऐसे ही आप अच्छे तरीके से सीखते रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें और जो भी आप कार्य कर रहे हैं उसमें अपने कार्यों में व्यस्त रहें और मेहनत करते रहें, आगे बढ़ते रहें। एक बार जब क्लास एंड हो जाए तो आप सभी पॉजिटिव कमेंट अपने अपने लेवल पर जैसा भी आपको लगा हो सेशन जरूर बताने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि आपकी कमेंट हमारे लिए मोटिवेशन का कार्य करती हैं। क्योंकि आपको जब हम पढ़ाते हैं, आपको हम सिखाते हैं, तो भी हमें मोटिवेशन की ज़रूरत पड़ती है। क्यों? क्योंकि बच्चा सीख रहा पा रहा है कि नहीं सीख पा रहा है, जो मैं बातें कर रहा हूँ उसके बाद बच्चों को बातें समझ में आ रही है कि नहीं आ रही हैं, क्योंकि हमारा और आपका एक ही माध्यम है, वह है एक ऑनलाइन तरीका। क्यों? क्योंकि मैं दूर दराज से कहीं से पढ़ा रहा हूँ, आप पढ़ रहे हैं। जब आप कमेंट करते हैं तो मुझे उससे क्या होता है, मोटिवेशन मिलता है, मोटिवेट होते हैं और आपको अच्छे नॉलेज और देने की कोशिश होती है। दोस्त जरूर आप ऐसा कार्य करें जिससे टीचर मोटिवेट हो पाए और अपने जीवन को, भविष्य को उज्जवल बनाते रहें। दोस्त अगली क्लास में मिलेंगे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू मित्र, नमस्कार।